टाइन एक्टिंग गुरू को कीजिये सब्सक्राइब और पाईए अपने मुबाइल पे सबसे पहले वीडियो अज पहली एक्सराइज है जो इसमें हम पैंसिल को अपने दातों में दबा के उसमें डायलोग्स बोलते हैं जीप को थोड़ा स्ट्रगल करने देते हैं एक्टिंग जो हमारी टंग होती है उसको स्ट्रगल करने देते हैं और डायलोग्स बोलते हैं आई शुरू करते हैं मेरा नाम राजु है एक बर और साफ करके बोलके देखी राजु इस तरीके से आपको कुछ स्पीच पढ़नी है मालीजय आपने अखबार ले लिया अखबार में एक चोटा आर्टिकल लिया और डातों में पैंसिल दबाई और उस आर्टिकल को पढ़ा आपने इसी तरीके से आपको जब साफ निकलेगा तो जब आप जीप उसके बाद जब पैंसल हटा के जब आप एक्साइस करेंगे जब बोलेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपके आपकी ठंग ने कितनी मेहनत करी है और कितने बढ़िया आप तैलोग बोल रहे हैं ठीक है एइट नाइट टैन इस एक्सेसाइस से क्या हुआ कि जो शब्द इन्होंने बोले बन से लेकर टैन तक जो गिंती इन्होंने बोली उसमें काफी स्ट्रगल करा इन्होंने वान टू सांस को बांधा सांस को बांधना बहुत जरूरी है एक स्पीच मोलने के लिए सांस को बा इस exercise से क्या होगा कि आप speech जब आप बोलेंगे तो आप कोई बड़ा माली sentence बोल रहे हैं तो वो आप एक सांस में बहुत अच्छी तरीके से बोल सकते हैं इस exercise से आपको काफी फाइदा होगा आप इस exercise को रोज सुभा को तीन से पांच मिनट मौर्णिंग में करिए या इविनिंग में करिए रेगूलर करिए पंदरा दिन करने के बाद आपको इससे काफी फाइदा होगा और जिन लोग को गले में कुछ प्रॉब्लम है कुछ टॉ करने के लिए इस चैप्टर टू में आपने जो वाइस की एक्सराइज यानि की स्पीच की एक्सराइज जो आपने सीखी उससे आपको काफी फायदा होगा देखिए मैं आपको बता हूँ जो लोग स्पीच के त्यारी कर रहे हैं आप कभी भी कहीं आउडिशन में जाते हैं तो आपको स्पीच तयार होना बहुत जरूरी है आपके पास स्पीच होना चाहिए आपके पास डायलोग होना चाहिए और अच्छी तरीके से वह आपकी स्पीच तयार हो तब ही किसी आप आप आडिशन में जाएए और जब आप आडिशन में जाएंगे तो आपको जरूर उसका फाइदा होगा और आपकी स्पीच अगर अच्छी होगी तो जरूर आपकी कास्टिंग होगी तो आपको अपनी स्पीच सही करने के लिए सबसे पहले तो अखबार पढ़ना बहुत जरूरी है अख़बार के आर्टिकल पढ़ना बहुत जरूरी है उसके आर्टिकल को आप रोज सुबा को पढ़िए थोड़ा जोड़ से पढ़िए थोड़ा चीख के बोलिए उसमें और उनको पढ़ने के बाद जैसे जो exercise थी अभी आपने देखी वान, चूँँ तो इस exercise के साथ में उस अख़बार को आप पूरा पढ़िए उससे क्या होगा कि आपको आपकी speech अच्छी हो जाएगी और speech जब अच्छी हो जाएगी तो जहर सी बात है चैप्टर वन में जो आपने सीखी है exercise वाइस के लिए तो आपकी वाइस अच्छी होगी और speech जब अच्छी होगी तो दोनों चीज़े मिलने के बाद आपको audition जबरदस होगा ये मुझे उम्मीद है और आप प्रॉपर तरीके से त्यारी करिए कम से कम 15 दिन करिए आपको जरूर उसका फाइदा होगा और प्लीज प्लीज मैं आपको बता दू कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ये बिल्कुल free of cost है इसका कोई भी पैसा नहीं लगता आप इससे सब्सक्राइब करिए और जो भी आपको कमेंट करना है लाइक करना है प्लीज हमें जरूर बताइए हमारे कमेंट बॉक्स में लिखिए और हमने डिस्क्रिप्चन में अपना मुबाइल नमबर दिया हुआ है उसमें वाट्सअप नमबर है आप चाहें तो हमें वाट्सअप करते हैं